किसी को छेड़ते नहीं है लेकिन अगर कोई छोड़ दे छेड़ दे तो फिर छोड़ते भी नहीं अब कांगरेस को क्यों हो चक्रभू सकनी चौपांग यह याद आती है हमारे प्रथम प्रधान मंतरी स्वर्गी पंडी जबालाल नहरू जी रूस गये वहां से एक मॉडल देख के आए और कहा कि रूस का मॉडल लागू करो भारत रत्न चौधरी चरेल सिंग जी ने का ये नहीं हो सकता भारत की किरसी की परिस्टियां बिलकुल अलगे अमेरिका से पि-ल-480 सड़ा हुआ लाल गे हूँ भारत दुखाने पे विवस और मजबूर होना पज़े हूँ स्वर्गी इंद्रा जी के समय उस समय किसानों से जवरदस्ती लेवी वसूली का काम होता था 2004 से 2014 के बीच की मैं क्या बान करूँ उस समय घोटालों के देश के रूप में दुनिया में जाने जाने सभाओं में गिंती गिंते थे दो लाग तक के करजे माफ दस दिन के अंदर और बोलते थे एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नो, दस दस दिन में करजा माफ ने तो 11 दिन मुख मंत्री हटा दिया जाएगा दुबारा सरकारे बहां लोट के नहीं आई क्योंकि ये चल और फरेव और ठगी अगर करती ही किसान के साथ तो कॉंग्रेस करती है कॉंग्रेस करती है ये ये तीन सब ये तीन सब डिलिट हो गए मैं तो सीधे सीधे अपनी बात कहना चाहता था लेकिन जब चर्चा का प्रारंभू हमारे विद्वान मित्र सुर्जेवाला जी ने किया तो उनने थोड़ा छेड़ दिया मानि सभापती हम किसी को छेड़ते नहीं है लेकिन अगर कोई छोड़ दे छेड़ दे तो फिर छोड़ते भी नहीं है उतले मैं वहीं से आरंभ करना चाहता हूँ बैतर होता वो आज यहां उपस्ठित होते मानि सभापती जी उनको याद भी आए तो सकुनी याद आए सकुनी चोपग चक्रव्यू और इन सारे सब्दों का संबंध है अधर्म से जाकी रही भावना जैसी प्रभुमूरत देखी तुन पैसी सकुनी मतलब छल धोखे और कपट के प्रतीक थे चोपग मैं तो धोखे से हराया गया था और चक्रव्यू मतलब फेर वाया और नहीं घेर के मारना अब कांग्रेस को क्यों चक्रव्यू सकनी चोपग ये याद आते मानी उपसभापती जी जब महाभारत काल में हम जाते तो हमें भगवान स्रीकृष्ट ने याद आते हैं यदा यदा ही धर्मस्य गिलानिर भवति भारता हव्य॥ानम धर्मस्य तदात्मानम स्डाम्यम परित्रानाए साधुनाम बिना सायच दुस्क्रताम धर्म संस्थाप नार्थाए संभवाबी युगे युगे हमको तो कनिया याद आते जब जब धर्म की आनी होगी अधर्म बढ़ेगा पाप बढ़ेगा आत्याचार अनाचार बढ़ेगा तब तब धर्म की रक्षा और अधर्म के नाज के लिए मैं बार बार आऊंगा ये भगवान स्रीकृष्ट ने कहा था लेकिन अनीती और अधर्म किसने किया ठगी किसने की बाननी उपसा भापती जी कांगरेश के डियने में ही किसान विरोध है मैं ये कहना चाहता हूँ ये आसने आसने प्रारंब से ही कांगरेश की प्रात्विताएं गलत रही है हमारे प्रथम प्रधान मंत्री स्वर्गी पंडिजवालाल नहरूजी मैं उनका आधर करता हूँ लेकिन भारती परमपरा खेती के बारे में उसका अंदर बहां नहीं किया रूस गये वहां से एक मॉडल देख के आए और कहा कि रूस का मॉडल लागू करो भारत रत्न चौधरी चरेंड सिंग जी ने का ये नहीं हो सकता भारत की किर्शी की परिस्टियां बिलकुल अलग है प्राथ बता हैंगा अगर अप्ति उक्ताभा बतीजी सत्रा वरस तक उन्होंने प्रधान मंतरी जी के पद को सुझोबित किया तक तब क्या हो दा था अमेरिका से पिल फोर एटी सड़ा हुआ लाल गे हूँ भारत को खाने पे विवस और मजबूर होना पर देए मानी उपसाभा पती जी स्वर्गी इंद्रा जी के सब है मुझे अच्छी तरह याद हम छोटे थे उस समय किसानों से जवरदस्ती लेवी वसूली का काम होता था जवरदस्ती लेवी वसूली जाती थी अगर दो कंटल भी है तो एक कंटल देखे जाओ बिंडे खोद दिया जाते थे रखा हुआ अनाज उठा लिया जाता था भारत आतम मिर भर नहीं हुआ स्वर्गी राजीब्टी ने भी बात जरूर की उन्होंने बात अवस्य की एरिकल्चर प्राइस पॉल्सी की लेकिन किसानों की आय बढ़ाने के लिए कोई सार्थक कदम नहीं उठाए यहां तक की मानिव सभापती जी उदारी करन का प्रारम भुआ स्वर्गी नर्से माराव जी मनमोहन सिंग जी उस समय बित्तमत्री थे एकर उस समय भी क्रिसी से जुड़े ओध्योगों को डी लाइसेंसिंग नहीं किया गया क्योंकि प्राइथ बितना गलत थे और मानिव सभापती जी 2004 सब 2004 के बीच की में क्या बात कहूं उस समय ये भारत जो प्राचीन और महन रास्ट है जिसने दुनिया को ग्यान का प्रकास दिया थे उस समय घोटालों के देश के रूप में दुनिया में जाने जाने की 2G, 3G, 4G मानिव सभापती महोदाय और तब भारत के राजनीती में आप धहर से सुने तब भारत के राजनीती चित्रिच पर उद्य हुआ एक दैदी प्यमान सूरी का जिसने सारे देश को आसार पिसमास से भर दिया कांग्रेस की प्राथ्विक्टाएं गलब थी मोधी जी के नेतरत में प्राथ्विक्टाएं बदलने का काम है और खेती के लिए मानी अद्डग्छी जी हमारी छे प्राथ्विक्टाएं में आपके सामने निवेदन करना चाहता हूँ छे प्राथ्विक्टाएं बढ़ाना नमबर दो उत्पादन की लागत घटाना नमबर तीन उत्पादन के ठीक दाम देना और नमबर चार और नमबर चार प्राकिर्टिक आपदा में ठीक राहत की रासी देना नमबर पाँच किर्सी का विवधी करण खेती में बैल्यू एडिसन और मानी अध्यक दो उपसभापती जी आने वाली पीडियों के लिए भी धरती सुरक्षित रहे इसलिए प्राकिर्टिक खेती को बढ़ाबा देने का प्रियास सुविचारे ढंग से ये भारती जन्ता पार्टि की सरकार एंडिये की सरकार खेती का रोड मैप बना के काम कर रही है मानी सभापती जी आज मैं आपके मार्धम से आस्वस्त करना चाहता हूँ ये सरकार किसानों को निरंतर समर्थन देना जारी रखेगी मूल ठीक मिले इसके लिए बोधी सरकार प्रिची बद्ध है संकल्प बद्ध है मानी सभापती जी क्रेडिट की करच की बात हो रही थी मैं अभी बात कर रहा था प्रारम में सकनी चौपड ठगी ये करच की बात करते हैं अपने घोष्णा पत्रों में केंदर के और राजिके एक बार नहीं अन्यकों बार का जैसे ही हम सरकार में आएंगे सारे करचे माफ कर दिये जाएंगे मदप्रेस, 36 गड़, राजिस्तान, इनके डेता गए थे सभाओं में गिंती गिंते थे दो लाग तक के करचे माफ दस दिन के अंदर और बोलते थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस दिन में करचे माफ ने तो ग्यारवे दिन मुक्ख मंत्री हटा दिया जाएगा लोगों ने एक बार जिता दी अठारा में निंदिजार करते रहे दस दिन हो गए एक महीना हो गया एक साल हो गया करचा माफ नहीं हुआ तो सबा साल में फिर से कांग्रेस की सरकारी चली जी दी मद्रीश में और दुबारा मानी सभापती महोदे दुबारा सरकारे बहां लोट के नहीं आई क्योंकि ये चल और फरेव और ठगी अगर करती ही किसान के साथ मानी सभापती जी मेरी बिनम्रता पूरवक प्रार्थना है के देश के किसान और किर्सी की जिम्मेदारी मुझे बिली है तो कुछ वुनियादी चीजे मैं सदन के माध्रम से रखना चाहता हूं तो मुझे आप अनमती देंगे अगले दिन भी आप बोलने का कहेंगे तो मैं रखना आज मुझे कहती हुए खुसी है कि मोदी जी ने तीन किस्तों में छेहाजार रुप्या हर साल और ऐसे नहीं डीवी टी के माध्रम से बीच में कोई विचोलिया नहीं एक प्रदान मंत्री जी इस देश में हुए थे जो कहते थे एक रुपया देते हैं पंदरा पीसा पहुंचता है लेकिन मोदी जी ने कह दिया ना खाऊंगा ना खाने दूँगा इसलिए एक डालते हैं तो सीधा एक रुपय यही पहुंचता है प्रेक्षणाज। Thank you wonderful minister, thank you